A very happy Republic Day to all my dear friends. आज 26 January 2023 है, हमारे देश के लिए एक बहुत ही खास दिन है। सबसे पहले हम न्यूज़ आइटम्स को देखेंगे और न्यूज़ में रिपब्लिक डे जो है हमारा सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे जो आज हमारा देश सेलिब्रेट कर रहा है। तो हर साल क्या होता है दोस्तों कि रिपब्लिक डे की ईव यानी कि एक दिन पहले ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को हर साल इवनिंग के टाइम पर हमारे प्रेसिडेंट जो हैं वो हमारे देश को एड्रेस करते हैं। तो हमारे जो प्रेसिडेंट मुर्मू जी हैं उन्होंने हमारे देश को एड्रेस किया और उन्होंने ये बताया कि जो हमारे देश में मल्टीपल क्रीड्स हैं और अलग-अलग जो लैंग्वेजेस हैं, हमारे देश में कितने सारे अलग-अलग प्रकार के लोग रहते हैं, अलग-अलग धर्म हैं, अलग हमारी भाषा है, अलग हमारे खान-पान हैं, अलग हमारे कपड़े पहनने का तरीका है, हमारे अलग-अलग कल्चर्स हैं। तो ये जो हमारी विविधता है, इस विविधता ने देश को डिवाइड नहीं किया है, इस विविधता ने हमारे देश को यूनाइट किया है। और ये बात सबसे पहले हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे, हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने ये पहले बताया था, यूनिटी इन डाइवर्सिटी। ये जो जवाहरलाल नेहरू साहब, साहब के जो शब्द हैं यूनिटी इन डाइवर्सिटी, ये हमारे देश का एसेंस है, राइट। ये हमारे देश का अमृत है, नेक्टर है कि हम भले ही अलग-अलग हैं लेकिन हम सब एक हैं when it comes to our country India. उन्होंने ये भी कहा कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स हैं, यहाँ पर मेकर नहीं मेकर्स कहा है, कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए कितने सारे लोगों ने मेहनत की, योगदान दिया और उनका जो कलेक्टिव विजडम है, यानी कि उन सारे लोगों की जो बुद्धिमत्ता है, उसकी वजह से आज हम एक बहुत ही अच्छे राष्ट्र में जी रहे हैं। दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि दुनिया के बहुत सारे जो डेवलप्ड देश हैं, मैं अगर यूके की बात करूं तो यूके में रहने वाले बहुत सारे लोग जो हैं, खास करके इंडियन लोग जो हर साल इंडिया आते जाते हैं, उनसे अगर कभी आप बात करेंगे तो वो लोग आपको बताएंगे कि आज का जो भारत है वो कितना ज्यादा डेवलप हो चुका है और जो स्पीड है हमारी, ये आउटस्टैंडिंग स्पीड है। आने वाले 15-20 सालों के अंदर हमारा देश जो है वो इस दुनिया का सबसे बेस्ट देश जो है वो बन जाएगा। When I say best I mean to say कि हमारा देश जो है उसमें एक इक्वालिटी आ जाएगी when it comes to income, right, economical equality. हर एक व्यक्ति के पास जो है वो फूड सिक्योरिटी होगी, शेल्टर की सिक्योरिटी, यानी कि हर एक व्यक्ति के पास अपना घर होगा, भले ही वो छोटा घर हो लेकिन उसके सिर पर एक छत होगी।
स्वच्छ पीने का पानी मिलेगा, right, basic education, basic health, ये सारी चीज़ें आज से आप सोचिए सेवेंटी फाइव ईयर्स पहले जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो कितनी गरीबी थी और कितनी इलिटरेसी थी। दुनिया में कोई भी ऐसा देश नहीं है जिसने हमारी जितनी तरक्की की हो। हाँ, साउथ कोरिया की अगर बात करें तो साउथ कोरिया एक ऐसा देश है जो कोरियन वॉर ख़त्म हुए नाइनटीन फिफ्टी थ्री में, फिफ्टी थ्री के आसपास कोरिया के जो वॉर है, कोरियन वॉर जो है वो ख़त्म हुआ और उसके बाद नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया ये दोनों देश बन गए। साउथ कोरिया जो है उसकी स्टोरी आउटस्टैंडिंग है, एक गरीब देश था और आज एक डेवलप्ड देश बन गया बहुत ही कम समय में। लेकिन याद रखिए कि कोरिया एक बहुत ही छोटा देश है। I am not saying कि छोटा देश है तो चैलेंजेस नहीं है, बहुत सारे चैलेंजेस उनको भी फेस करने पड़े। लेकिन भारत के बारे में आप सोचिए, दुनिया की लगभग 17 से 18% पॉपुलेशन सिर्फ हमारे देश में है। और आपको पता ही होगा कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो बहुत सारे ऐसे ब्रिटेन के लोग जो हैं या फिर वेस्टर्न वर्ल्ड के लोग जो हैं वो ये कहते थे कि अभी तो देश आज़ाद हो गया और कॉन्स्टिट्यूशन मिल गया, लग रहा है कि अब देश चलेगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि ये जो भारत देश है उसके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे और छोटे छोटे यहाँ पर बहुत सारे देश बन जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जब पाकिस्तान अलग हुआ तो उस समय पर ये बात चल रही थी कि भारत जो है उसके अलग अलग छोटे छोटे टुकड़े हो जाएंगे, अलग अलग देश बन जाएंगे यहाँ पर। लेकिन ये सारे लोग जो हैं उस समय पर इन लोगों को महान लोग कहा जाता था, उनकी बात जो है वो दुनिया सुनती थी, क्योंकि इन लोगों ने वर्ल्ड वॉर टू में और उसमें पार्ट लिया था और वो जीत गए थे, तो फिर वो जो बोलते थे वो गोल्डन वर्ड्स माने जाते थे। लेकिन ये सारे लोगों के प्रेडिक्शंस जो हैं वो गलत हुए। ये गलत क्यों हुए पता है? ऐसा नहीं है कि हमारे पॉलिटिकल लीडर्स की वजह से, ऑफकोर्स उन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, लेकिन हमारे देश के लोगों ने भी इस चीज़ को माना, इस चीज़ को समझा, इस चीज़ को जाना और इस चीज़ को फॉलो किया कि हमें एक देश बनकर रहना है। तो जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स हैं हमारे, उन्होंने जो हमें रास्ता बताया है उस रास्ते पर चलना जो है वो सिर्फ सरकार की नहीं, हम सबकी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बहुत सारे चैलेंजेस हैं हमारे देश के सामने, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम चैलेंजेस से भागने वाले लोग हैं। हमारा इतिहास देख लीजिए आप हमारे देश का, अब देखेंगे कि बड़े बड़े चैलेंजेस को हमने एक साथ मिलकर सॉर्ट आउट किया है और आगे बढ़े हैं। तो अगर दुनिया के दूसरे देशों को पूछे, आप अफ्रीका की पॉपुलेशन देख लीजिए और हमारे देश की पॉपुलेशन देख लीजिए, आपको लगेगा कि नियरली इम्पॉसिबल सा लगेगा किसी को कि इतना बड़ा देश, इतनी डाइवर्स पॉपुलेशन और एक साथ एक देश में रहते हैं।
बहुत सारे लोगों के लिए ये सरप्राइजिंग बात है, लेकिन जो भारत की हिस्ट्री जानता है, जो भारत की हिस्ट्री को समझता है, उसको पता चल जाएगा कि दिस इज प्रैक्टिकली पॉसिबल कि हम सब अलग अलग होने के बावजूद भी, अलग अलग when I say I mean to say कि हमारे कल्चर्स अलग हैं, हमारा बैकग्राउंड अलग है, ये सारी चीज़ें भले ही अलग है, लेकिन यूनिटी इन डाइवर्सिटी जो है वो पूरी दुनिया को भारत सिखाता है और यही यूनिटी इन डाइवर्सिटी जो है वो पूरी दुनिया को भी हमें सिखानी है। गांधी जी का जो एक आइडियल था सर्वोदय, सर्वोदय का मतलब होता है द अपलिफ्टमेंट ऑफ ऑल। जितने भी पिछड़े हुए वर्ग हैं, जो एस्पिरेशनल लोग हैं, एस्पिरेशनल कम्युनिटीज हैं, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, एस्पिरेशनल स्टेट्स हैं, इन सारे अलग अलग एस्पिरेशनल लोगों का, राज्यों का, डिस्ट्रिक्ट्स का अपलिफ्टमेंट करना जो है वो पूरे देश की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और हमारा देश तब तक आगे नहीं बढ़ सकता जब तक हमारे जो पिछड़े हुए वर्ग हैं उनको हम एक साथ लेकर ना चले तब तक। इसमें ट्राइबल्स भी आ गए, इसमें S C S T S C S T community आ गई तो ट्राइबल भी आ गए, इसमें महिलाएं हैं, बच्चे हैं, हमारे यहाँ के जो एल्डरली लोग हैं। तो हर एक समाज के लिए, हर एक जो हमारे अलग अलग डाइवर्स लोग हैं, उन सभी का अपलिफ्टमेंट जो है वो भारत के अपलिफ्टमेंट के साथ जुड़ा हुआ है। हम दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन चुके हैं। पर कैपिटा इनकम हमारी कम है, लेकिन आने वाले समय में पर कैपिटा इनकम भी बढ़ेगी। और ये जो ग्रोथ है, ये ग्रोथ जो है वो दोस्तों कहाँ से आएगा? ये ग्रोथ जो है वो हमारे यंगस्टर्स से आएगा। हमारे यंगस्टर्स जितने स्किल्ड होंगे, हमारे यंगस्टर्स जितने हेल्थी होंगे, हमारे यंगस्टर्स जितने एडुकेटेड होंगे, ये तीन चीज़ें अगर हमारे यंगस्टर्स को हम प्रोवाइड कर दें तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम नेशन बिल्डिंग में बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं। तो ये फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी हम हैं। आने वाले समय में हम फोर्थ और थर्ड रैंक पर भी पहुंच जाएंगे। नंबर वन पर लेट्स से यूएसए रहेगा, नंबर टू पर चाइना रहेगा और नंबर थ्री पर हमारा देश भारत आ जाएगा। ये जो भविष्य है वो बहुत दूर नहीं है, लेकिन जब हम नंबर थ्री पर पहुंचे उस समय पर हमें हमारी पर कैपिटा इनकम यानी कि प्रत्येक नागरिक जो है उसकी इनकम भी बढ़नी चाहिए। अभी कलेक्टिवली हमारी इनकम ज़्यादा है, इकोनॉमी बड़ी है, लेकिन फिर इंडिविजुअली भी जब हमारी इनकम बढ़ेगी तो लोग जो है वो बेसिक फैसिलिटीज़ को अच्छी तरीके से अफोर्ड कर पाएंगे। कोविड नाइन्टीन के टाइम पर आपको याद होगा कि बहुत सारे देश जो हैं वो चिंतित थे कि भारत जो है उसमें एक बार कोविड फैलना स्टार्ट हो गया तो उसके बाद रोका नहीं जा सकता, भारत भारत में इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, ये वो सारी चीज़ें।
लेकिन भारत ने कोविड वैक्सीन को खोजा। दुनिया में बहुत ऐसे कम देश हैं जिनके पास अपनी खुद की कोविड वैक्सीन है और भारत ने अपनी खुद की कोविड वैक्सीन बनाई। हमारे देश के लिए तो हमने इसका इस्तेमाल किया, लेकिन लगभग सौ जितने देशों को हमने ये वैक्सीन भी प्रोवाइड की। एक ऐसा समय चल रहा था, आपको याद होगा, ट्रंप जो है वो धमकी दे रहे थे भारत को कि हमें ये वो दवाइयाँ पहुंचाइए जो मलेरिया की कुछ दवाइयों का इस्तेमाल हो रहा था तो वो पहुंचाइए, वरना ये हो जाएगा वो हो जाएगा। लेकिन उस समय पर भी भारत ने गरीब देशों को ये सारी जो भी मदद हो सकती थी वो बनाई, हमने प्रोवाइड की। पीपी किट्स हमारे यहाँ पर नहीं बन रही थी, हमने पीपी किट्स की चीज़ें हमारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट्स हैं, छोटे बड़े एमएसएमई के लोगों को आप देखिए कि उन्होंने जब देश को रिक्वायरमेंट हुई तो हमने पीपी किट्स और सारी चीज़ें जो हैं वो बनाना हमने स्टार्ट कर दिया। आत्मनिर्भर भारत इनिशिएटिव के तहत डिफेंस में अब हम चीज़ों को एक्सपोर्ट करने लगे हैं। पहले हम सिर्फ इंपोर्ट करते थे, इंपोर्ट तो चल ही रहा है, लेकिन अब इंपोर्ट के साथ साथ हम चीज़ों को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल ब्रह्मोस मिसाइल जो है वो हम फिलीपाइंस जैसे देशों को प्रोवाइड करने लगे हैं। जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट बना है हमारा देश भारत, और यहाँ पर जी ट्वेंटी में जब प्रेसिडेंसी की बात आती है तो कुछ दिनों पहले ही हम बात कर रहे थे, भारत जो है वो ग्लोबल हेल्थ पर सोच रहा है, भारत ग्लोबल हेल्थ पर काम कर रहा है। हम सिर्फ हमारी हेल्थ नहीं कि पूरी दुनिया की हेल्थ जो है, हेल्थ सेक्टर खास करके जो ग्लोबल साउथ है, डेवलपिंग देश है, तो उनको हम लेकर चलें, उनका अपलिफ्टमेंट हो। और एनवायरमेंट प्रोटेक्शन में भी हम बहुत आगे हैं, और एनवायरमेंट प्रोटेक्शन में एक ऐसी चीज़ हमारी मदद कर सकती है वो है ट्राइबल कम्युनिटीज़। ट्राइबल कम्युनिटीज़ के पास जो एंशिएंट नॉलेज है कि कैसे हम एनवायरमेंट के साथ तालमेल रख के आगे बढ़ सकते हैं। फॉर एग्जांपल कंतारा मूवी जो हमने देखी, भले ही वो फिल्म है, लेकिन उसमें हमें क्या देखने को मिला, वही देखने को मिला कि जो जंगल के साथ जुड़े हुए लोग हैं, जो फॉरेस्ट के साथ जुड़े हुए लोग हैं, उनके पास जो नॉलेज है, उनके ट्रेडिशंस जो हैं, उन ट्रेडिशंस को अगर हम फॉलो करें तो एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना जो है वो बहुत ही ईजी है, क्योंकि वो हमारे कहीं ना कहीं ब्लड में है, you can say. National education policy के बारे में कल ही हम बात कर रहे थे। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं, इन सारे अलग-अलग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर हमारे प्रेसिडेंट साहब ने बात की है और जो मैडम प्रेसिडेंट हैं उन्होंने बात की है। और दोस्तों ये सारे जो पॉइंट्स हैं, ये सारे के सारे पॉइंट्स अगर प्रेसिडेंट रिपब्लिक डे की ईव पर बात कर रहे हैं, that means कि ये आपकी UPSC या फिर जो State PCS की एग्ज़ाम है उनके इम्पोर्टेंट टॉपिक्स बन गए हैं। ये सारे इम्पोर्टेंट टॉपिक्स जो हैं उन पर आपको और ज़्यादा गहराई से चीज़ों को सोचना चाहिए। अभी तक आपने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हैं एनवायरनमेंट के बारे में, जी ट्वेंटी, आत्मनिर्भर भारत, कोविड, इकोनॉमी, गांधी जी के प्रिंसिपल्स, राइट, ये सर्वोदय जो है हमने बात की, अपलिफ्टमेंट फॉर ऑल, तो इसका ब्रीफ मैंने आपको दे दिया है। जब भी आप अपनी सेल्फ स्टडीज़ कर रहे हैं तो ये सारे पॉइंट्स जो हैं इस पर अगर आपको कोई भी मटेरियल मिले और नहीं मिल रहा है तो आप इनको ढूंढिए, इन पर तैयारी अच्छी कीजिए। ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो गए आपके, ठीक है। यूएसए और जर्मनी मिलकर यूक्रेन को बैटल टैंक्स प्रोवाइड करने वाले हैं और ये पहला ऐसा कोऑर्डिनेटेड एफर्ट है वेस्टर्न वर्ल्ड के द्वारा। और जो कीव यानी कि जो यूक्रेन है, तो यूक्रेन में जो कॉम्बैट स्टेलमेंट चल रही है पिछले बारह महीने आप पकड़ लीजिए, ग्यारह महीनों से तो ये चल रहा है। अब फरवरी में ये बारह महीना, ट्वेल्थ यानी कि एक साल जो है वो हो जाएगा इस रशियन इन्वेजन का। तो इसको रोकने के लिए, इसमें एक टेबल को टर्न करने के लिए, चीज़ों को चेंज करने के लिए यूएसए जो है वो 31 एम वन एब्राम्स टैंक्स जो है वो भेजने वाला है और जर्मनी जो है वो अपनी लेपर्ड टैंक्स जो है उसको भेजने वाला है। जर्मनी कुछ 80 जितनी टैंक्स भेजेगा, स्टार्टिंग में थोड़े थोड़े चंक करके 88 टैंक्स टू बी प्रिसाइज जो है वो जर्मनी भेजने वाला है। That means दो बटालियन टैंक्स की जर्मनी प्रोवाइड करने वाला है। और रशिया के जो एम्बेसडर हैं जर्मनी में, तो रशियन एम्बेसडर ने इस डिसीजन को कहा है कि ये एक बहुत ही ख़राब डिसीजन जो है वो जर्मनी ने लिया है। इंडिया और इजिप्ट दोनों के रिलेशनशिप्स को एलिवेट यानी कि इसको अपग्रेड कर दिया है, इसको स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का नाम दे दिया गया है। स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में political partnership, security, defence, energy, economic linkages, ये सारी चीज़ें जो है वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में कवर होती हैं। इजिप्ट के प्रेसिडेंट अब्दुल फतेह अल सीसी जो है वो हमारे रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन के चीफ गेस्ट हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने यह बताया कि साइबर स्पेस जो है इसका इस्तेमाल एक्सट्रीमिस्ट फोर्सेस के द्वारा किया जा रहा है और ये एक सबसे बड़ी थ्रेट है, जो मैंने कई बार, मैंने खुद ने ये शब्द बनाया है, आपको पता होगा, टेरर प्रोसेस आउटसोर्सिंग, कि इंटरनेट के माध्यम से यंगस्टर्स को भड़काया जाता है, उनका ब्रेन वॉश किया जाता है और फिर यंगस्टर्स जो है उनका इस्तेमाल किया जाता है ये सुसाइड बॉम्बिंग और इन सारी चीज़ों में। तो ये टेरर प्रोसेस आउटसोर्सिंग जो है ये एक रियल थ्रेट बनता जा रहा है। इसी के साथ जी ट्वेंटी समिट में इजिप्ट को स्पेशल गेस्ट के तौर पर भारत ने इनवाइट किया है। भारत और इजिप्ट के रिलेशंस जो हैं वो डिफेंस और सिक्योरिटी के क्षेत्र में अनलिमिटेड हैं। दोनों जो हैं वो जो कहते हैं ना sky is also not the limit, sky से भी ऊपर। तो मीन्स बेसिकली कहने का मतलब यह है कि डिफेंस और सिक्योरिटी में दोनों देश जो हैं वो इतना काम कर सकते हैं कि इसमें कोई अंत ही नहीं है। इसी के साथ इजिप्ट और इंडिया के रिलेशनशिप की वजह से अरेबियन सी जो है तो इस इस पूरे रीजन को स्टेबलाइज करने में दोनों देशों ने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। अक्टूबर 2022 में लास्ट ईयर हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जयशंकर साहब जो है वो कैरो यानी कि इजिप्ट के कैपिटल की विजिट पर गए थे और उस विजिट की वजह से दोनों देशों के बीच में रिलेशनशिप जो है उसको एक नई जान मिली। दोनों देश जो है वो एंशियंट सिविलाइजेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। You know हमारे यहाँ का एंशियंट सिविलाइजेशन इजिप्टियन, आपने द मम्मी और ये सारी फिल्म देखी होंगी, पिरामिड और वो सारी चीज़ें जो उसमें दिखाई गई हैं। तो इजिप्ट भी एक बहुत ही प्राचीन संस्कृति है। तो दोनों के रिलेशंस जो हैं वो एंटिक्विटी से जुड़े हुए हैं और दोनों के बीच में पांच एमओयू हुए हैं, मेमोरेंडम्स ऑफ अंडरस्टैंडिंग। तो इसमें culture, cooperation on youth matters, cyber security, information and technology और पब्लिक ब्रॉडकास्टिंग। तो ये सारे अलग अलग क्षेत्रों में, पांच क्षेत्रों में एमओयूज किए गए हैं। तो ये थे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़। इसके अलावा भी कुछ न्यूज़ आपको देखने को मिलेंगे, but this three are the most important. और आने वाले दिनों में आपको इन्हीं तीन टॉपिक्स पर एडिटोरियल्स एंड आर्टिकल्स पढ़ने को मिलेंगे। आगे बढ़े उससे पहले डियर फ्रेंड्स, अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आए तो please hit the like button. इस वीडियो को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स को आज भी पता नहीं है कि curiously education नाम की कोई चैनल है और you know deep analysis वाला जो लेक्चर है, मीन्स ये हर रोज़ करंट अफेयर्स जो है उनको हम बहुत ही, जो आपकी एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ऐसे टॉपिक्स को हम बहुत ही इन डेप्थ उनका एनालिसिस करते हैं। तो उनको पता नहीं है तो आप ही हैं वो स्टूडेंट्स, राइट, जो इनको शेयर कर सकते हैं। अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर शेयर कीजिए, उनको बताइए, राइट, ये जो सीरीज़ है इसको और ज़्यादा ग्रो होने की ज़रूरत है। तो do us that favour. अब बात करते हैं सैल्यूटिंग वॉर हीरोज। ट्रिब्यून का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। इसमें कोई डाउट नहीं है कि यूनियन गवर्नमेंट, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसको अप्रिशिएट करने का वक्त आ चुका है। एक बहुत ही अच्छा डिसीजन जो है वो हमारी मोदी सरकार ने लिया है, वो ये है कि अंडमान और निकोबार, अंडमान और निकोबार के 21 ऐसे आइलैंड्स हैं जिनका कोई नाम नहीं था, जिनको अननेम्ड आइलैंड्स कहते हैं। तो ऐसे 21 अननेम्ड आइलैंड्स को जो परमवीर चक्र अवॉर्डीज हैं, परमवीर चक्र जो हैं वो आप समझ लीजिए कि जब हम मिलिट्री के जो अवार्ड्स है उसकी बात करें तो हाईएस्ट मिलिट्री ऑनर जो है वो है परमवीर चक्र। वीर चक्र होता है, वीर चक्र से भी ऊपर परमवीर चक्र। तो ऐसे 21 हमारे परमवीर चक्र अवार्डीज जो हैं तो उनके नाम से ये आइलैंड्स जो हैं उनको नाम दिए गए हैं। कल भी हमने ये मैप्स देखे थे, राइट। ये पुराना मैप है और यहाँ पर आप देखिए जो नए बदलाव किए गए तो जो हैवलॉक आइलैंड है उसका नाम स्वराज द्वीप रखा गया, नील आइलैंड है उसका नाम शहीद द्वीप रखा गया और ये जो रॉस आइलैंड है उसका नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड जो है वो रखा गया। ये अलग से मैप है, तो कल जो मैंने बताया था वही कि आप पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद इस मैप पर कम से कम आज भी, अगर कल नहीं किया है तो आज 10 मिनट्स जो है इस पर इन्वेस्ट कीजिएगा। छोटी छोटी चीज़ों को अच्छी तरीके से देख लीजिए। 10 डिग्री चैनल अंडमान सी यहाँ पर हैं, राइट, कोको चैनल यहाँ पर है, तो ये सारी चीज़ें, ग्रेट चैनल जो है वो यहाँ पर है, तो ये सारी छोटी छोटी चीज़ों को अच्छी तरीके से देख लीजिएगा, राइट। मैं कुछ चीज़ें यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ, फिर बाकी आप जो है वो पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद देख लीजिएगा। आपको ये चीज़ें जो है वो अच्छी तरीके से समझ में आनी चाहिए। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने ये अनाउंसमेंट जो है वो हमारे नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो हैं उनकी 126th बर्थ एनिवर्सरी पर ये अनाउंसमेंट किए। ये 21 आइलैंड्स के नए नामों का अनाउंसमेंट किया। एंड we all know कि हमारे नेताजी जो हैं वो एक लेजेंडरी फ्रीडम फाइटर थे। उनके जो किस्से हैं, मीन्स मैं क्या बताऊं, मीन्स कोई ऐसा फिल्म कोई देख रहा हो और फिल्मों में ऐसे जैसे हम देखने को मिलता है कि कुछ आउट ऑफ द वर्ल्ड जो कहते हैं, लार्जर देन लाइफ चीज़ें, वो नेताजी ने अपने जीवन में रियली की है। आप सोचिए कि वो इंडिया से रशिया और रशिया से फिर जर्मनी वाया कार गए, और जब वो गए दोस्तों तो टेम्परेचर जो है वो माइनस थर्टी माइनस फोर्टी के आसपास रहता था, और ऐसे कठिन समय में, और नेताजी की जो तबीयत है वो भी थोड़ी अच्छी नहीं रहती थी। तो ये सारे चैलेंजेस के बावजूद भी उन्होंने ये बड़ा काम किया। जर्मनी गए, और जर्मनी से बहुत कम लोगों को शायद ये चीज़ पता होगी, बहुत कम लोग इस बात को जानते होंगे कि जर्मनी से एक सबमरीन जो है, उस सबमरीन में उनको इंडियन ओशियन तक पहुंचाया गया, मॉरिशस के आसपास कहीं पर, और फिर जापान की एक सबमरीन जो है वो आती है, और ये दो सबमरीन्स जो हैं, इन दो सबमरीन्स, एक सबमरीन जर्मनी की सबमरीन से निकलकर वो फिर जापान की सबमरीन में बैठकर फिर वो जापान की तरफ गए। वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर एक अकेला ऐसा किस्सा हुआ है अगर किसी का, तो वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस का हुआ कि आप देखिए दो देश जो हैं वो सबमरीन्स में अपनी सबमरीन जो है उसका उसको भेजते हैं, राइट। एक सबमरीन को भेजना एक व्यक्ति के लिए that is a big thing, right. तो ये कितने महान होंगे आप सोचिए। और अंडमान निकोबार जो है वहां पर थर्टीएथ दिसंबर 1943 को हमारा जो तिरंगा है वो लहराया था सुभाष चंद्र बोस साहब ने। जापान ने तो उनको हमारा पहला प्राइम मिनिस्टर के तौर पर भी घोषित कर दिया था कि he is the first prime minister of India. तो ऐसे बहुत सारे किस्से हैं उनके। आ, उनकी जो एक डिटेल्ड बायोग्राफी है वो फ्यूचर में ऑफकोर्स डिस्कस करेंगे। ऐसे कुछ इंटरेस्टिंग किस्से जो हैं नेताजी के साथ जुड़े हुए आपके साथ मैं शेयर करूंगा। आज जो मैंने शेयर किया वो that was just a small chunk. Future में कुछ बनाऊंगा ऐसा कुछ, ऐसी कोई सीरीज प्लान करेंगे। अभी तो सेल्फ डेवलपमेंट की सीरीज जो है उसमें मैं व्यस्त हूँ, जैसे फोकस, टाइम मैनेजमेंट, आने वाले समय में पढ़ाई कैसे करते हैं, the art and science of study, personality development, ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अभी पाइपलाइन में हैं। एक के बाद एक ऐसे लेक्चर्स आपको आते जाएंगे, लेकिन उसके बाद बीच बीच में मैं ऐसे कुछ हमारे जो महान फ्रीडम फाइटर्स हैं उनके जीवन के साथ जुड़ी हुई इंटरेस्टिंग चीज़ें भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। Prime Minister also unveiled the model of Bose Memorial to be set up on the Netaji Subhash Chandra Bose Island, जो रॉस आइलैंड है। तो रॉस आइलैंड का अब नाम क्या हो गया? नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड। ये तो हमने दिसंबर में ही, दिसंबर 2018 में कर दिया था, राइट। ये जो थर्टीएथ दिसंबर 2018 को प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये नाम जो रॉस आइलैंड को नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड, जो अभी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन बताई मैप में, तो ये सारी चीज़ें तो 2018 से हमने चार साल, चार पाँच साल पहले कर दी थी। लेकिन अब एक जो एक बोस मेमोरियल है उसको भी अनवेल किया हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने। और जो 21 नाम है तो उसमें बड़े बड़े नाम हैं, जैसे कि major Somnath Sharma, the first Paramvir Chakra awardee, major Shaitan Singh, lance Naik Albert Ekka, major फिर लेटर वो कर्नल बने Hoshiyar Singh, second lieutenant Arun Khetrapal, flying officer Nirmaljeet Sikh Nirmaljeet Singh Sekhon, captain Vikram Batra और ग्रेनेडियर हैं हमारे योगेंद्र सिंह यादव, और दूसरे भी ऐसे लोग हैं, राइट, जिनके नामों से अलग अलग आइलैंड्स जो हैं उनके नाम रखे गए हैं। ये हमारे जो हीरोज हैं ना, इन्होंने सुप्रीम सेक्रीफाइस, आप सोचिए कि उन्होंने हमारे देश के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। और वर्ल्ड वॉर, ये जो हमारे देश की जो फ्रीडम की लड़ाई है और इंडिपेंडेंस के बाद से अभी तक इतने सारे हमारे ऐसे महान शूरवीर हो गए जिन्होंने देश के लिए क्या क्या नहीं किया। रही बात ये अंडमान निकोबार की, तो ये सेल्यूलर जेल की वजह से जाना जाता है कि ब्रिटिश रूलर्स ने हमारे फ्रीडम फाइटर्स के साथ जो अत्याचार किए यहाँ पर। लेकिन ये चीज़ तो हमें याद रखनी ही है कि हमारे देश के लिए कितने लोगों ने, कितने नेताओं ने वहाँ पर इतनी पीड़ा जो है उसको सही थी। लेकिन इसी के साथ साथ अब ये जो हमारे आइलैंड्स हैं इन आइलैंड्स को हमें एक नए लेवल तक ले जाना है, इनको सेल्फ रिलायंट बनाना है। और यहाँ पर इंटरनेट की कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है, रोड की कनेक्टिविटी अच्छी नहीं है, तो ये सारी चीज़ों को बेटर करना जो है वहाँ के लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। इसी के साथ साथ इंडो पैसिफिक रीजन की प्रॉक्सिमिटी मीन्स इसके बहुत नज़दीक है ना, ये इंडियन ओशियन का ही पार्ट है ये अंडमान और निकोबार, तो इसका एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है, तो इसके लिए भी हमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है। 2001 में अंडमान एंड निकोबार कमांड जो है वो सेटअप किया गया और हमारे देश का अकेला अभी का एकमात्र अगर हमारा थिएटर कमांड है, थिएटर कमांड का मतलब ये होता है दोस्तों कि यहाँ पर आर्मी, नेवी और एयरफोर्स ये तीनों जो हैं उसका कॉम्बिनेशन यहाँ पर होता है। वैसे क्या होता है कि एक जगह पर आर्मी है, एक जगह पर नेवी है, एक जगह पर एयरफोर्स है, लेकिन थिएटर कमांड में ये हमारी तीनों फोर्सेस जो हैं उनको हम कंबाइन करके एज अ यूनिट कहीं पर उसकी स्थापना करते हैं, तो that is called theatre command. तो हमारे देश का अकेला ऐसा थिएटर कमांड है एएनसी, यानी कि Andaman and Nicobar command. Its operational preparedness is vital for national security amid the military threat posed by China. China जिस प्रकार से इंडियन ओशियन में पेनिट्रेट कर रहा है, तो इसकी ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस जो है वो हमारे नेशनल सिक्योरिटी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हमारा एएनसी जो है इसको और ज़्यादा बूस्ट करना जो है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और बाकी जगहों पर भी हम थिएटराइजेशन जो है वो करने वाले हैं, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो एएनसी से आ, हम सीख सकते हैं। बात करते हैं डीप फेक नरेटिव्स के बारे में। डीप फेक के बारे में कुछ दिनों पहले भी हमने बात की थी। We know के डीप फेक जो है उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए सॉफ्टवेयर जो है वो ऐसा डीप फेक्स बनाता है और डीप फेक नरेटिव्स जो हैं ये बहुत बड़ा चैलेंज क्रिएट करता है। फॉर एग्जांपल किसी ने प्राइम मिनिस्टर का या फिर प्रेसिडेंट का डीप फेक बनाकर सोशल मीडिया में रख दिया और फिर कोई ऐसी बात कर दी कि कोई एक कम्युनिटी जो है वो हमारे देश में नहीं होनी चाहिए, ये वो ऐसी, जस्ट इमेजिन के ऐसी बात कर दी और लोगों ने उसको, लाखों करोड़ों लोगों ने देख लिया, तो कितनी नेगेटिव इंपैक्ट आ सकती है। तो ये हमारे देश के लिए नहीं लेकिन पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा कंसर्न। आप देखिए यहाँ पर ये ओरिजिनल तस्वीर है, राइट। तो ओरिजिनली ये व्यक्ति का चेहरा ऐसा है, लेकिन डीप फेक अगर करेंगे तो लगेगा कि ये टॉम क्रूज बात कर रहे हैं और फिर वो कुछ भाषण देकर या फिर कुछ ऐसी बातें करके डैमेजिंग बातें जो है वो करके चले जाएंगे, तो किसी का करियर, फिर मैंने पोर्नोग्राफी के बारे में बात की थी, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो fictitious information, controversial hateful statements, ये सारी चीज़ों की वजह से जो हम यूनिटी के बारे में बात कर रहे थे, तो ये यूनिटी जो है उसको डिवाइड करने का काम जो है वो ये डीप फेक्स कर सकते हैं। हमारे chief election commissioner Rajiv Kumar साहब जो हैं उन्होंने ये जो डीप फेक्स हैं उनके बारे में उनका जो पोटेंशियल है उसका उसको एक उसका फ्लैगिंग किया। फ्लैगिंग यानी कि उसको देश के सामने रखा है कि ये फेक सोशल मीडिया नैरेटिव जो है वो हमारे फ्री एंड फेयर इलेक्शन को प्रभावित कर सकते हैं और इस पर सीरियस अटेंशन देना जो है वो हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। वैसे इलेक्शन कमीशन ने बहुत ही टफ सिचुएशन में और बहुत ही चैलेंजिंग सिचुएशन में इलेक्शंस जो हैं वो कंडक्ट कराए हैं। दुनिया के अलग अलग देशों के इलेक्शन कमीशंस जो हैं वो हमारे देश में चीज़ों को सीखने के लिए आते हैं कि इतनी डिफ़िकल्टीज़ के बावजूद भी आपके देश ने इतने अच्छे you know इतने अच्छी तरीके से आपके देश ने इलेक्शंस कंडक्ट किया। तो इलेक्शन कमीशन ने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, we know about it. अब ये टेक्नोलॉजी जो है इसका मिसयूज़ ना हो, तो इसको लेकर हम सबको, सारे स्टेक होल्डर्स जो हैं उनको ये चीज़ों को समझनी पड़ेगी, गवर्नमेंट को, फिर जो कैंडिडेट्स हैं उनको, हमें एज ए सिटीजन्स चीज़ों को समझना पड़ेगा। और सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज जैसे कि अलग अलग प्लेटफॉर्म्स जो हैं तो उनकी ये कैपेसिटी है कि वो डीप फेक्स जो हैं उनको प्रोएक्टिवली डिटेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई किसी ने डीप फेक अपलोड किया तो आज उनके पास ऐसे एल्गोरिथम्स हैं जिससे उनको उसके बारे में पता चल सकता है। तो ऐसे डीप फेक्स को पहले से ही हम अपलोड होने ना दें ताकि वो किसी प्रकार से वायरल ना हो जाए। तो इस चीज़ को लेकर सरकार और सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज को मिलकर काम करना होगा। और अभी एक ग्लोबल डिबेट भी चल रही है कि कैसे हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है उसको कंट्रोल कर सके, उसको बेसिकली रेगुलेट कर सके ताकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का किसी प्रकार से दुरुपयोग ना हो। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमें इस आर्टिकल में पढ़ने को मिलती हैं। इलेक्शन कमीशन के साथ या फिर आप कह सकते हैं कि हमारे देश के इलेक्शंस के साथ जुड़ा हुआ ही एक दूसरा आर्टिकल इकोनॉमिक टाइम्स में हमें पढ़ने को मिलता है। इसका नाम है चेरी ऑन डेमोक्रेसी केक। ये आर्टिकल जो है ये भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग व्यक्ति ने लिखा है। इनका नाम है अक्षय रावत साहब। अक्षय रावत साहब कौन है? ये फॉर्मर डायरेक्टर जनरल हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के, ईसीआई के फॉर्मर डीजी ने ये आर्टिकल को लिखा है। तो 25 January जो है इसको हमारे देश में नेशनल वोटर्स डे के दिन पर हम मीन्स नेशनल वोटर्स डे के तौर पर सेलिब्रेट करते हैं। और यही दिन था 25 January को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। और you know हमारे कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमर्स जो हैं उन्होंने बहुत ही सोच समझकर हमारे देश के सभी व्यक्ति को, राइट, आप समझ लीजिए कि जितने भी एडल्ट्स हैं तो एडल्ट्स को वोट का पावर दिया, राइट, महिलाओं को, पुरुषों को, आप गरीब हैं अमीर हैं डजेंट मैटर, आपकी कोई भी कास्ट है कोई भी क्रीड है, आप अगर इंडियन हैं और आप एडल्ट हैं तो आपको वोट देने का पावर जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें दिया है। यूएसए जैसा देश जो दुनिया की सबसे पुरानी डेमोक्रेसी है, तो इस दुनिया की सबसे पुरानी डेमोक्रेसी में भी ये सिस्टम नहीं थी, लेकिन हमारा देश जब आज़ाद हुआ, जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है रिपब्लिक डे, जब हमने फर्स्ट रिपब्लिक डे, तब से हमारे देश के सभी व्यक्ति को ये वोट देने का पावर जो है, अधिकार नहीं कहूंगा मैं, ये पावर जो है, पावर टू वोट जो है वो हर एक इंडियन के पास है, irrespective, irrespective of gender, class, caste और क्रीड। तो ये जो गिफ्ट है, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज की जो गिफ्ट है, इस गिफ्ट को हमें ऐसे ही ट्रीट नहीं करना है। It's not an ordinary thing, it's a big thing दोस्तों, राइट। और ये जो भारत के सिटीजन्स हैं, तो हमारी जो हमारा देश बनाने की जो बात है, तो हम बनाते हैं हमारे देश को। हम क्या करते हैं, हम वोट देते हैं, और हम जब वोट देते हैं तो लेजिस्लेचर बनता है, और लेजिस्लेचर जो है वो एग्जीक्यूटिव्स को बनाता है। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब जो हैं वो यहाँ पर राजकोट से ही, मेरे ही शहर से एक कैंडिडेट के तौर पर उन्होंने इलेक्शन लड़ा, उनकी पार्टी जीत गई। तो हम सब ने, पूरे देश के लोगों ने जो बीजेपी को उस समय पर वोट दिया 2014 में, तो ये वोट देने के बाद लेजिस्लेचर बना, बीजेपी के एमपीज जो हैं वो पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट तक पहुंचे, उनके कैंडिडेट्स पार्लियामेंट मींस एमपी बने, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बने लोकसभा के। और फिर उन्होंने यह तय किया कि हमारा, हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो पीएम जो है वो मोदी साहब बनेंगे। तो किसने बनाया? हमने बनाया ना, हमारे वोट्स की वजह से लेजिस्लेचर बना और लेजिस्लेचर की वजह से एग्जीक्यूटिव बने। तो सी एवरीथिंग, ये सारी जो हम कहते हैं ना, प्राइम मिनिस्टर कोई बन गया, कोई चीफ मिनिस्टर बन गया, तो हमने बनाए हैं उनको, हमारे देश के लोगों ने बनाया है, और ये सिस्टम है हमारे देश की। अभी आई एम नॉट सेइंग कि ये एक फुल प्रूफ सिस्टम है, फ्लॉलेस सिस्टम है, इसमें बहुत सारे इश्यूज हैं, लेकिन आज मैं और आप बैठ जाएंगे और कहेंगे कि चलो ये सारे इश्यूज हैं तो मैं वोट देने के लिए ही नहीं जाऊंगा, ये डेमोक्रेसी बकवास है, ये सारी चीजें, अगर ऐसा करके बैठ जाएंगे तो इंप्रूवमेंट होगा नहीं होगा। We have to work for it. Same thing goes with our personal life, same thing goes with our nation, कि प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस जो हैं वो खत्म नहीं होंगे, लेकिन वी हैव टू कंटिन्यूसली, हमें कोई रास्ते ढूंढने पड़ेंगे जिससे हम ये प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकें। With elections, the ordinary citizen becomes the glamorous voter who is likely to be courted by parties and politicians, each one trying to stand out in comparison to other. Election के टाइम पर वोटर्स जो हैं वो ऐसे सेंटर पॉइंट में आ जाते हैं कि सारी अलग-अलग पार्टीज और पॉलिटिशियंस जो हैं वो हमें कन्विंस करती हैं, हमें परसुएट करने की कोशिश करती है कि हमें वोट दीजिए। तो ये टफ कंपटीशन हम क्रिएट करवाते हैं उनके लिए। There needs to be a proposal for the voter, a cocktail of ideology, manifesto, claims and promises, often enhanced by a freebie or revdi or sometimes material inducement. कई बार ये सारी गलत चीज़ों का भी इस्तेमाल होता है, लेकिन इसका एक ही सॉल्यूशन है, हमारी अवेयरनेस। हम जितने एजुकेटेड होंगे, हम जितने अच्छी तरीके से चीज़ों को हम समझ पाएंगे कि ये चीज़ें हमें इसलिए दी जा रही हैं क्योंकि वो वोट लेना चाहते हैं एक्सेट्रा, तब जाकर हमारे ये फिर ये it's all about demand and supply. Economy में जैसे होता है ना, अगर वोटर्स डिमांड करेंगे फ्रीबीज की तो फिर पार्टीज जो है वो सप्लाई करेगी। अगर वोटर्स कहेंगे कि हमें क्लीन पॉलिटिशियन चाहिए तो पार्टी के पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा, उनको क्लीन पॉलिटिशियंस ही फील्ड में उतारने पड़ेंगे। EC is increasingly targeting the impurities around voters, be it noise, hatred, fake news, hard bribes. जो भी अलग गंदी चीज़ें, impurities हैं, तो उनके खिलाफ EC काम कर रहा है कि ये सारी गलत चीज़ें जो हैं वो चली जाए और वोटर्स जो हैं उनको बेस्ट पॉसिबल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए कैंडिडेट के बारे में। और इस चीज़ को लेकर नए नए बदलाव EC करता रहता है। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, इसी के साथ साथ नए रेगुलेशंस आते गए हैं। Vigilance is the price of liberty, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। अगर हमें लिबर्टी चाहिए, अगर हमें स्वतंत्रता चाहिए, फ्रीडम चाहिए, तो विजिलेंट रहना पड़ेगा। विजिलेंट यानी कि चौकन्ना रहना पड़ेगा। और ये नेशनल वोटर्स डे जो है उसकी प्लेज यही है, to vote in every election fearlessly and without being influenced by consideration of religion, race, caste, community, language और एनी इंड्यूसमेंट। हम वोट देंगे और किसी भी प्रकार का पक्षपात करके नहीं, देश के हित को ध्यान में रखते हैं हम वोट देंगे। जो कैंडिडेट हमें लगता है कि ये कैंडिडेट मेरे एरिया के लिए बेस्ट है, उस कैंडिडेट को वोट करना जो है वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। नेशन बिल्डिंग में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। हमारे देश का जो वोटर्स लिस्ट है वो एक बिलियन को टच करने वाला है और दुनिया की किसी भी पुरानी डेमोक्रेसी को आप देख लीजिए, उसमें इतनी बड़ी संख्या में वोटर्स नहीं होते हैं। लेकिन आज भी कुछ 300 मिलियन जितने वोटर्स वोट नहीं दे पाते हैं। फॉर एग्जांपल यूएसए की जितनी पॉपुलेशन है इतने लोग वोट नहीं दे पाते हैं। तो इसको लेकर भी अभी बातचीत चल रही है। हमने रिमोट वोटिंग के बारे में कुछ दिनों पहले ही बात बात की थी, लेकिन ये मीटिंग जो है वो नहीं हो पाई। लेकिन जब ऑल पार्टी कंसेंसस आएगा इस पर, तभी इस पर जो है वो रिमोट वोटिंग जो है ये हकीकत बन सकती है। और मैंने इस चीज़ को लेकर एक अलग से लेक्चर भी बनाया है कि हमारी जो हमारा जो ईवीएम है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, तो इसके साथ जुड़े हुए जो फॉल्ट्स हैं वो हमने डिस्कस किए थे। कुछ चीज़ों पर इलेक्शन कमीशन जो है वो ठीक से रूल्स को फॉलो नहीं करता है, तो वो कौन से रूल्स हैं, ये सारी चीज़ें भी आपको उस लेक्चर में पढ़ने को मिलेगी। It is available on our channel, आप इसको देख लीजिएगा। लिंडन जॉनसन जो है उनका कहना यह था, the most powerful instrument ever devised by man is the power of vote. और नेशनल वोटर्स डे जो है तो इस पर यही चीज़ हम कह सकते हैं कि voters must pledge to remain alert and active, political parties must commit to keep their promises made to the voter, and election managers must promise to honour the trust responded, beg your pardon, reposed by the framers of the constitution and more importantly the people.
लोगों को वोट देना है, एक्टिव रहना है, अलर्ट रहना है, पॉलिटिकल पार्टीज को अपनी प्रोमिसेस को फुलफिल करना है और इलेक्शन मैनेजर्स यानी कि इलेक्शन कमीशन जो है उसको मेक श्योर करना है कि कॉन्स्टिट्यूशन ने जो ट्रस्ट रखा है, लोगों ने जो ट्रस्ट रखा है इलेक्शन कमीशन पर, तो ये चीज़ को वो फुलफिल करें। ठीक है, अब एक लास्ट आर्टिकल है डोंट इंटरवीन, पायोनियर का ये आर्टिकल है। कुछ ख़राब न्यूज़ है टेक एम्प्लॉयज़ के लिए, राइट। हर महीने कुछ 1600 जितने टेक एम्प्लॉयज़ जो हैं तो उनको पिंक स्लिप यानी कि उनको सेक किया जा रहा है, उनकी जॉब चली जा रही है और ये आंकड़ा जो है वो 3000 तक पहुंच गया है। बड़ी बड़ी कंपनीज माइक्रोसॉफ्ट, गूगल जो है तो इन बड़ी कंपनीज ने भी बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को निकाल दिया है। और लास्ट कैलेंडर ईयर की बात करें तो 1000 कंपनीज, 1000 से भी ज़्यादा कंपनीज में लगभग 1.5 लाख से ज़्यादा लोगों को पिंक स्लिप दी गई है। गवर्नमेंट ने इसमें कोई इंटरवेंशन नहीं किया है। मीन सरकार ने यह भी कहा कि सरकार इसमें कोई इंटरवेंशन नहीं कर सकती, ये प्राइवेट कंपनी और एक व्यक्ति के बीच की बात है, उसके एम्प्लॉय की बात है, तो सरकार इसमें आकर नहीं कहेगी कि नहीं आप इनको निकाल नहीं सकते। लेकिन सरकार का कहना यह है कि अगर आप किसी को निकाल रहे हैं तो उनको एक नोटिस दीजिए, आप ऐसे ही किसी को निकाल देंगे दैट इज नॉट राइट, ऐसा नहीं होता है। आप उनको एक महीने का समय दीजिए और कह दीजिए कि आप नोटिस पीरियड पर हैं, एक महीने के बाद आपकी जॉब जो है वो खत्म हो जाएगी, आपको पूरी सैलरी मिलेगी, ये वो etcetera, and then you can sack that person, या फिर उनको पिंक स्लिप जो है वो दे सकते हैं। ट्विटर ने बहुत सारे लोगों को जब ऑल ऑफ द सडन जब इलोन मस्क आ गए ट्विटर के हेड के तौर पर, तो बहुत सारे लोगों को निकाल दिया था। तो उस समय पर हमारे जो आईटी मिनिस्टर हैं वैष्णव साहब, तो उन्होंने इसकी निंदा की थी, कहा था कि एक ट्रांजिशन पीरियड जो है वो देना चाहिए, ऐसे ही आप किसी को नहीं निकाल सकते। और भारत सरकार जो है वो ये प्लान कर रही है 460 करोड़ की एक रीस्किलिंग स्कीम या फिर एक प्लान बना रही है, और यही करेक्ट अप्रोच है कि जो लोगों को निकाला जा रहा है क्योंकि उनकी स्किल्स जो है वो अब मैच नहीं कर रही है, तो उनको रीस्किल करना ताकि वो दूसरी जॉब्स जो है वो अच्छी तरीके से ढूंढ सके, तो इसको लेकर सरकार जो है वो प्लान करे, which is a very good approach. And that's basically everything in today's discussion dear friends. अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो जैसे मैंने आपको बताया कि इसको दूसरे लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और वैसे मैंने कल आपको बता दिया था कि twenty seventh plus twenty eighth that is Friday और सैटरडे, ये दो दिन जो है वो लेक्चर्स नहीं आएंगे। अभी शादी का माहौल चल रहा है तो फैमिली फ्रेंड की शादी है, तो I have to attend multiple marriages, तो उसकी वजह से I am travelling out of city, तो उसकी वजह से मैं लेक्चर्स जो हैं वो नहीं बना पाऊंगा। लेकिन होपफुली मंडे से चीज़ें जो हैं फिर बैक टू नॉर्मल हो जाएगी। मंडे से कोई ब्रेक जो है वो इसमें होपफुली नहीं आएगा, राइट। कुछ शादियां फिर भी हैं फेब्रुआरी में, लेकिन I can go there in the afternoon time, तो ये लेक्चर जो है वो आपको मिलता रहेगा। लेकिन दो दिन जो है वो आप एडजस्ट कर लीजिएगा, राइट। मैं कोशिश करूंगा कि संडे को अगर पॉसिबल हुआ तो I will deliver lecture on Sunday, but I can't promise now, क्योंकि जिस प्रकार से प्लान बन रहा है तो I will be travelling on Sunday back to my home, तो I don't know about Sunday yet, लेकिन अब ये दो दिन संडे वैसे भी छुट्टी होती है, लेकिन क्योंकि ये दो दिन I was not able to make, तो I thought कि मैं संडे को बना लूँगा, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि संडे को भी शायद लेक्चर नहीं बना पाऊँ। एनीवे, ये दो दिन लेक्चर्स जो हैं वो नहीं आएंगे। And that's everything from my side. Again, a very happy Republic Day to all my dear friends and to all our citizens, right? Uh, thank you very much for your love and support. God bless you all. Jai Hind.